मुंबई हाइकोट ने पाकिस्तान के कलाकारों के भारत में काम करने पर पूरी तरह से प्रतिवन लगाने के अनुरोथ वाली याचिका को गुरुआर को खारिश कर दिया हाइकोट ने कहा कि देशबक्त होने के लिए किसी व्यक्ति को विदेश से विशेशकर पड़ुसी देश से दुश्मनों जैसा पेवार करने की अवशक्ता नहीं है अदालत ने टिपपड़ी में कहा कि एक व्यक्ति जो दिल से अच्छा है वो अपने देश में किसी भी ऐसी गतिवीदी का स्वागत करेगा जो देश के भीतर और सीमा पार शांती और सद्भाव को बड़ावा देती है नयायमूर्ती सुनिल शुक्रे और नयायमूर्ती फिर्दोष पुनिवाला की खंपीट ने फैस अनवर कुरेशी के तरफ से दायर याचिका को 17 अक्टूबर को खारिच कर दिया फैस अनवर कुरेशी ने दावा किया है कि वह एक कलाकार है याचिका में अदालत से केन सरकार को यह निदेश देने की मांग की गई थी कि वह भाती नागरिकों, कमपनियों, फर्मों और असोसियेशनों पर किसी भी पाकिस्तानी कलाकार को काम पर रखने या उसकी पेशकर्ष करने उसकी किसी भी सेवा को लेने या किसी भी असेशीशन में प्रवेश कराने आधी पर पूर्ण प्रतिबन लगाए इन में फिल्म कलाकार, गायक, संगितकार, गीतकार और टेक्निशियन भी शामिल है अधालत नहीं आचिकर ये कहते विखारिश करदी की आचिकर करता जो राहत चाहता है वह सांस्कृतिक सत्वाव एक्ताव शांती को बड़ावाद देने की दिशा में एक प्रतिगामी कदम है मॉंबे हाई कोट ने अपने आदेश में कहा सभी को समझना चाहिए कि देशबक्त होने के लिए किसी को विशेश कर पड़ोसी देश के लोगों के प्रति शत्रत्रापूर्ण वेवार करने की आविशक्ता नहीं है इसी के साथ बनेव है इस्योनिश इंडे के साथ भनेवाद